हेलो माई डियर स्टुडेंट गुड ओफ गुड मॉर्नेंग आप सब कैसे हैं आई होब कि आप सब अच्छे होंगे ठीक है आज आप लोग जैसा की सोच पा रहे होंगे मेरे छोटे भाईया है और आप सब लोग सोच रहे होंगे कि वीडियो नहीं आपा रहा है सरकाव तो करन वीडियो नहीं अप्लोड किये कर पाया हूं बटा चुक्ति है तो आज से आप लोगों को वीडियो अप कोसिस करूंगा कंटिन्यू आप लोगों चैनल पर मिले हैं ठीक है तो जो मैं आज पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूं भारत का भूबल है इससे पहले मैंने अप्लोड हो चुका है लेकिन बाद में फिर से एक बार रिवाइच कराएंगे जो लोग वीडियो का मकसद यह है ओनलाइन प्लेटफर्म को आप लोग चाहें तो अपना खोल के रख सकते हैं कुछ भी काम कर रहे हैं तो उसमें क्या होगा आपका रिवीजन हो जाएगा औ और सभी लूप पड़े हैं पुलिस का भी उसका केनम एक्जाम की डेट हो सकता आठ दस मार्च हो जाए या फिर अठारा मार्च अठारा फरवरी को यह पेपर होने को इसमें अस्वन्यस की स्थिवनी हुई है और PCS की लास्ट डेट जो है वह 29 तारीक है तो आप लोग PCS फोरम फिल कर देंगे ठीक है अभी 2022 का रिजल्ट आए 23 का रिजल्ट आया PCS का फाइनल आठ मैंने में रिकार्ड बनाए उसके बारे में भी मॉटिवेशनल डिटेल वीडियो कौन क्या हरा है कैसा क्या उसके बारे में बताने के प्रयास करेंगे चलिए तो हम लोग देख लेते हैं नहीं करें चलिए भारत का भूबल देखेंगे कि भारत का जो सामान पर्चा है इसके थ्रू क्या है कि सात मां बड़ा देश है भारत भारत क्या है सात मां बड़ा देश है इससे पहले कौन कौन से देश है रूस है कनाड़ा है चीन इवियसे ब्राजील अस्टेलिया के बाद भारत अगर जनसंगा की बात करें तो भारत का बिसमें दूसरा इस्थान है अब कुल जनसंगा कितना है भारत में टू पॉइंट कुल जनसंगा कितनी है भारत में विसकी 17.5 % है कितनी है सब्णसंगा के अशा दूसरा सबसे बड़ा देश है भारत के जो दूरसथ पॉइंट है यसे नकसा क्या है ऐसे यसे होता है नकसा जो हम लोग देखते हैं उसमें ऐसे यसे रहेगा तो सबसे उपर नौर्थ रहेग नेचे साउट रहेगा, इधर इस्ट रहेगा, इधर बेस्ट रहेगा तो जो अतर में सबसे उपर क्या है नकसा आप लोग देखे होंगी तो यसी देखना पड़ता है उत्तर रखके, इंद्रा पॉइंट इंद्रा कोल इंद्रा पॉइंट फॉइंट फॉइंट बिंदू रख देते हैं तो यह ग्रेट निकोबार डीप क्यों हम लोग ग्रेट निकोबार डीप क्योंकि नीचे तो समुद्ध है ना नीचे समुद्ध है तो दीप तो होंगे होंगे समुद्ध म पस्चम, गौर्मात है कहां है? गुजरात में हैं ठीक है सूर्ज पूरव में क्या है कि विफु आणाचल प्रडेश आणाचल प्रडेश आप नकसे में देखेंगे तो पूर겠지만 अब भारत की अवस्थति की बात करेंगे तो भारत किस महादीम में से थे A.C.A. مहादीम में शेत फल कितना है भारत का ये कुछनिया 32,87,263 किलोमीटर है क्या है वरक किलोमीटर है और भारत किस महादीम में A.C.A. महादीम में हम उपर उत्री गोलार्थ की अनुसार अक्षांस के अनुसार ठीक है आक्ती चतुसकोणी है पूर्वी गोलार्द में देशांतर के अनुसार भारत की सीमा रेखा जो भारत की सीमा रेखा है तो वो इस्तली सीमा रेखा क्या है इस्तली सीमा रेखा है पंदरहजार दोसो किलो मिटर और समद्धी तट रेखा है जो 75 सब्सक्राइब भारत की लगभग मद्र से गुजरती है करकरेखा करकरेखा मकर रेखा विस्वत रेखा ये गुजरती भारत की आठ राज्यों से कुस्चन कहां से आता है वह को आप लोगों बताने का प्रयास करेंगे कि भारत के आठ राज्यों से गुजरती है कितनी राज्यों से आठ राज्यों से सबसे पहले क्या है गुजनात है फिर राजिस्थान है मद्ध प्रदेश है चटीसगड़ है जहारखंड है पस्चे मंगल तिप्रव मजुरम तो ये सब चार याद रख लें गुजराज आजस्तान मद्वदिश चार याद हो गए जार खंड रांची धोनी याद करो पस्चे मंगाल मंता बनाड़ी है तिपुरा और तिपुरा और तिपुरा गिरादानिया गरतला है निजूरम आईजूल ग्रीनिविच मद्वदिटाम जीमटी से पांच घंटा तीस मिनट आंगे है भारत की जो मानक समय रेका है वो पूरवी देशांतर कहां से गुजरती है उत्ता प्रदेश के मिर्जापूर से गुजरती है भारत के पॉठ राज्यों में उत्ता प्रदेश प्रदेश के इस्थानि समय के में अंतर लगवक दो बहंटे का अंतर है ठीक है यहां पर यूदि की बात करेंगे तो इलावात के पास नया नीशे जो भारत के पड़ोसी देश उनके पड़ोसी देश यह उनके लगे भारती राज के इंसासित प्रदेश ठीक है सबसे जाना पड़ोसी देश पड़ोसी देश कौन है चीन है पाकिस्तान है सीमा की लंबाई 3488 पॉइंट भारती राज के इंसासित प्रदेश और कौन-कौन से लड़ाख हिमाद चल प्रदेश उत्राकंड से क्किम अरणाचल प्रदेश पाकिस्तान और लड़ाख जम्रो किसमीर पंजाब राजर्थान गुज्रात कि अधिए कि ने तक भी कि दो कि बंगलादेश से कौन-कौन लगी हुई है पस्चे मंगाल ठीक है मंगलादेश से पष्टे मंगाल लगा हुआ है असम लगा हुआ है मेका लगा तिपरा मुझोरम जोलोग नीवी बगारा देखते लिए तेसे कौन लगा है उत्ता प्रदेश बिहार पस्चेम बंगाल सिक्किम यामार से किसकी सीमा लगती है अनाचल प्रदेश नागलेंड मडी पुर मजूरम भूतान से किम बास्चेम बंगाल असम्मणा भारत की सबसे लंबी देखो कोस्चन कहां से बनने के चांस है कि एक कुस्चन आता है इस को लगाई है कि भारत की सबसे बड़ी सबसे लंबी स्थिली सीमा बंगला देश के साथ सबसे चोटी सीमा अफगानस्तान के साथ और अगर समझे तटी रेखा की बात करेंगे तो पुझे नभात के इसली सीमा से लगे साथ प्रोसी राज हैं कौन कौन से हैं साथ हैं ठीक है क्या है भारत एव अफगानस्तान दक्षण में समुद पार भारत के दो प्रोसी देश स्री लंका एवं माल्दीफ हैं भारत एवं स्री लंका बीच में इस्थित पाक जलसंदी मन्नार की खाड़ी बंगाल की खाड़ी की मद्दिस्थ है अब भारत का बहुत एक सुरूप देखते हैं हम लोग भारत के तो इक तो उत्तर एवं उत्तर पूर्मे परवती छित है जैसे आप लोग गए होंगे उत्तर में जम्बू कस्मीर नक्से में देखेंगे जम्बू कस्मीर सबसे उपर है परवत पहाड़ी है और गश्नंदेव भीए गंगा यमना की मैदान ठीक है दूइप समोई है लच्छ दीक बगेरा देखिए भारत का परती चित कैसा है देखो इधर पर कारा कुरम की पहाड़ियां है परवत नेपाल है यह सैंपु नदी है केलाज सेरी है सिखारी सब दिया हुगा है जीलम नदी है चंबल नदी ह पामी जुनंधि लम सेरी ऽे लग में उनका हैं अब हमालह की जो परवत तंज ते सिरी हैं भारत के उत्तरी सीमा परिस्था मैद्ध के उत्तरी सीमा ऐले हमालै की पर эпराति एने भारत के तुट्टिरी सीमा प्रेस्ट चोणाई कश्मीर में कि प्रवाइब आए चार सु क्लिमीटर में नमीन बलत परवत हिसी हमाला को तर्द्द अख्ष्रम व्याजन ट्रांस हमाला महान हमाला निम्निया हमान चलू ओना वह इसे वाले ऑड़़ प्रांस या तिब्वत हिमाला परवसेणिया कारा कुरम लद्दाग जाकर हिमाला की सबसे प्राचीन सेणि पच्चम से फूर लगव विस्तार इतना इतना सिंदु नदी के उदवं केलास की उत्तरी ढाल से विस्ट की दूसरी तताबाद की जी चोटी जो है वो कौन सी है गा मांट इवरेष्ट प्रोक चोटियां है नेपाल में स्थद्विस की सरवोची चोटी है कंचन जंगा जो है कभी-कभी क्या होता है कि मैचिंग में पूंच लिए जाता है मैचिंग बोले तो इस साइड रहेगा ये इधर भी मिला जैसे कंचन जंगा कहा आपार है चोटी सि तिस्रा में गोड १गरे नाइट से निर्मीथ हैं और देखिए लगुंए्म अमैने है ही माचिने में निरमार दट सम्कूर में सम्पीह पर्वास से उसे पर गाटिएं हैं कश्मीर घाटी चुलू परवत सिंख्ला है पीर पंजाल जो है वो सबसे लंबी सिंख्ला है दौला धर और महावारत कि निर्माण नियंद्वान लगाए गए वसादों से प्रसिद्ध दून देहरा दून कोट ली दून पाटलिन बाया सिवाले कहमाला लगवी हमाला की प्रवक सेडियां हमाला के प्राधिक पक्ष्चम से पूर यह पंजा़ हमाला है सिंद। सटलज कुमाई हमाला नेपाल हमाला यह सारी हमाला से कुष्चन है इसे कंि coûtsना ही आता है भारत की प्रमगातियां जैसे निद्ब्रा ह, मर्खा यह कहां की ह egentी है ये लद्धा की हैं और जो कुल्लू मनाली वगएरा ये समयमान चल प्रदेश कुलू कांगड़ा चंबा सांगला लाहौल स्पीति पिन वैली एक साइलेंट वैली है वो केरल में हैं नेलोंग फूलों की घाटी फूलों की घाटी क्या है उत्राखंड में हैं यूथोंग क्या चाय सिक्कि में निवेरा पच्चमंगल दार्जलेंग लेंग की चाय सांथ गाटी क्या है साइलेंट वैली वी वी वोलते हुआ उसको सांथ गाटी की जो है वो केरल में हैं जुकू क्या है नांगा लेंड में चुम्भी, सिक्कें, भारत, भूटा नियोचीन की मिलन मिंदू पर, बराक गाटी असम में, अराकू विसा का पटना, हिमान चल प्रदेश, सबसे वड़ा सिक्री, छोटा सिक्री, सोना, सोना पानी, भारत की प्रोख हिमना, लद्दाक, उत्राखंड, लद्दाक क्या है, सिय दर्दे के बात करेंगे, तो जैसे काराक, लद्दाक में कौन-कौन से दर्दे हैं, काराकूरम, खांदला, जोजीला, जोजीला, चौंग, चौंगला, जम्भू कश्मीर में कौन है, पीर पंजाल, बनिहाल, बनिहाल एक टनल लगी है, सुनान दर्दे, बोड़्जेल, आरो, या पीसियस में एक कुस्चन कंटीनू पूशी जाते हैं, सिपकीला, बड़ालाचा, रोहता, ग्यांगची, दीवान, डेवसा, हमाना, देखो, उत्राखंड में क्या है, कि जैसे आए माना, माना दर्दा, नीतीला, आखलेपलो, एक मुर्जिला, और नाथूला दर् है, सिक्किम में है, और ये सिपकीला दर्दा है, हमानचल प्रदेश में है, इधर कनफीजन होता है, जेलेपला सिक्किम में है, भूमाडेला, दिफू, दिफू क्या है, अरणाचल प्रदेश में है, भूमाडेला, दिफू, सेला, यांग, याप, पॉंक्सों, तुजू, म इह कहां पर महराश्ट में हैं पालगाट क्या है कि यह और यरो फिलगा हLife को अब लुगा हुआ है तो देखके जाना है फूरी पीडियेफ अब देखिए भारत का उत्री मेदान भारत का जो उत्री मेदान है जैसे नदियां दोह लाए गए जलोड निचेप से नमीत जलोड निचेप की अजिक्तम गहराई इतनी इतनी विस्तार लगवक्त सात लाग लंबाई चोड़ाई अब उ भारत का उत्रक मेदान का डिटेल में हो गया है हम लोग जियोग्राफी दो से तीन पार्ट में खतम कर देंगे पूरी अब जैसे भांबर छेत क्या है भांबर छेत में क्या है किर्सी यूग नहीं है सिवाले खमाले के दक्षणी धाल पर है कभी-कभी नदियां इस चेत मे में बिलुप्त हो जाती है किस चेत में हो जाती है भावर छेत में आठ ते दस किलो मीटर चोड़ी पट्टी में नदीम दोबन लाए गए गए गुटका निश्यफों से निमी जंगली एवं बन्नपराणी चेत भावर छेत अब बहावर चेत की बारे में बात हुई अब ब बन पराणी चेत बावडी है नामेम के दड़न लुठ चेत चोरा आई दस से बीस कालियो मंतmana ऑफ Το नब यहां प्रकटक हो जाती हैं देखो यहां पर क्या होुग राता बहुग जित मेटकी खास वाद थी कि नदीया कहीं कहीं ब्लुप्ट हो जाती थी जो तराई ہوتा है उसमें नदिया फटाड़ से पर्कट हो जाता है अब जो जलुड मेधान है जलुड मेधान के अंतर का डो चीज़े है कौन-कौन नमीन जलोट से देखो एक तीज में आपको यहां पर एक क्लियर कर देता हूं कि जो खादर है यह उपजाओ जमीन है नमीन जलोट से निर्मीद बाढ़ वाले मैदान में स्थेथ पितिवास पुनाय निर्माड अत्य देख अपजाओ देखो यहां भी कुश्चन आ गया कि ज उत्तरवायत की मैदान का सामान विभाजन जो पंजाब का मैदान है गंगा का मैदान है ब्रंपुत का मैदान है तो इसमें निर्माड क्या हुगा कि सिंध्यों इसकी सायक नदियों के द्वारा पंजाब का मैदान हुगा गंगा का मैदान गंगा इसकी सायक नदियों के द पश्चिम मंगाल में बिशीश का रसम में अब हम लोग बात करेंगे पफिश्थार की तरहरा जी पध़ार कजन क्या है उत्तर फस्ञ में दिली कठा पूरब में राजमहल पहाड़ियां और पस्चम में गिर पहाड़ियां दक्षण में लाइची काड़कूम पहाड़ियां पुराने किस्टली आगनी एउरूपांते सेलों से निर्मीत है धलान पस्चम से पूरब की विवाजन ये त्रकोनी सिंखला अब मालवा का पठार की जब बात हैं कि इंदॉर साहिड बोलता हैं मालवा है वहाँ पयसे यहां पफेद आप देखो मां वालवा की ःषफार की खास कंवात क्या है मालवा के पठार की खास हाद रहे, काली मित्टी करेus सिमालवा का पठार की बात होई कुश्चन आया सफोर जएड़ा आप लोगों तो इसमें काली काली मिट्टी रहेगी पस्चम में अरावली पूरब में बुंदेल खंड और लावा प्रवाज से निर्मीत समग ढ़ाल उत्तर की और दिब्ध दक्षण में मिन्द सेर्णी रहे नर्डी के उत्तर में हैं यह सब इहांसे कुस्चन ज़्यादा नहीं आने हैं जहां से हैं जैसे बुंदेल हइन्द का पठार अब इसक पान्यों पाथार गुलते हैं घ्रिनयनीus सिनिनमी थे गिरिनट अर्द सुस्क जलवाई हैं पर सगना आप रदेश चेत थे लहरदार चेत किसी युग नहीं है अब बगेल खंड जी वह सतना उत्तर में सोन नदी में अकाल सेनी के उत्तर में गिरिनट चुम्हा पत्था इंबल्यूर निन पत्था सिनिमी थे उत्तर प नंगपुर का पठार चुटा नंगपुर के पठार में क्या विसे इस्ता हैं उसमें देख लेते हैं जैसे राजमहल पाड़ियां उत्तर पस्चिम में सोन नदी बोड़वाणा चट्टान से निमीत है विस्ता जारखंड 36 गड़ें पस्चिम मंगाल में दामुदा नदी क उत्तर में हजारी पठार रहे हैं दक्षण में राची के पठार अननाम भारत का रूर पाठ भूमी खने सम्मद छेथ हैं लोहा कोईला पाया जाता है चोटा नंगपुर्च में दामुदार है स्वैन रेखा है उत्तरी कोईल दक्षणी कोईल बराकर नदीयों के सब्सक्राइब में पूर्वी घाट का मिलन बिंदू नेलगीरी पहाड़ी पूरब में पूर्वी घाट विसाड़ लावा के परदने अफ्षणी निमीत पच्वी घाट सतस्तिंखला परवती वर्सा अननाम सहयादी दखन पठार के पच्षण में वासत मुचाई इतनी इ अनाई मुडी है सबसे उंची चोटी जो है वो अनाई मुडी है सबसे उंची चोटी क्या है अनाई मुडी है सबसे उंची चोटी अनाई मुडी है 26-95 मीटर अना मलाई पहाडी में सबसे दूसरी सबसे उंची चोटी डोडो गेटा है जो कहां पर निलविली पहाडी में अधिकान स्वाधी की नदियों का उद्गम इस्तल है पर्च्वी घाट में प्रमुख दर्रे देखो सबसे उंची चोटी अनाई मुडी 26-95 मीटर अनाम अलाई पहाडी में दूसरी सबसे उंची चोटी डोडो गेटा देखो सबसे उंची चोटी पस्वी घाट में कौन है अनाई मुडी दूसरी डोडो गेटा अधिकार सबस्वाइदी पी नदियों का उद्गा मस्तल है प्रमुख दर्रे जो पस्वी घाट है प्रमुख दर्रे कौन से है थाल घाट और भोर घाट यह महराष्ट में है ठीक है और अगर पाल घाट की बात करेंगे तो केरल कभी कोई कुश्चन में फसाने के लिए दिया जाता है कि महराष्ट में या पस्वी घाट में कौन दर्रे तन्वे तीनों एगर प्रोपर बात करेंगे कि पाल घाट कहां पर तो किरल में ठाल घाट और बोर घाट महराष्ट में यह आप लोगों को रट जाना चाहिए पूर्वी गाड सतत नहीं है नदी मदवाना खंडत ओसत उंचाई 600 मीटर पूर्वी गाड दक्षण पस्चम में सिवरा ये जावेडी की पहाड़िया सबसे उंचाई सिखर महन्दगरी 1500 मीटर सार महानदी मीलगरी तक उत्तर पूर्वी पठार मेगाला का पठार भी बोलते इसको अब उत्तर पूरी पठार में क्या क्या मिलेगा कोईला लोहा चुना पत्थर आदी खनिश्पदार थोंगा वंडार है अननामकार भी एक लोग पठार है उत्तर कचार पहाड़ी पठार का एक विस्तारित भाग पस्चम मंगाल की मालदा मेलेगा मेल्क पठार द्ठण पहाड़ी शाय करते हैं सिद्धता बकष्द पश्चम मान द्ध कर अंह पैंधाल्यूं. पहाडियां हैं गारोग खासी और जयंतिया पहाडियां हैं गारोग खासी परहावली परवस्थेनी भारत की प्राचीनत मिल्वस नहीं से अवसिष्थ परवत अरावली परवस्येस्टार राजिस्थान गुजराथ-हर्यान गिल्ली ना इस्विज परवस्येस्ञाद सबसेंटार्वी क्यों सिखा हई जी ना में अब सब्पुरा परवत सेनियां ये सब परवत पठार ये सब आज का यही टॉपिक था अब सब्पुरा परवत सेनिय उत्तर में नर्मदा नदी सर्वोच चोटी धूपगड़ चाहिए मध्य प्रवत क्या है जवल पुर में अद्रेश में सब्सक्राइब पड़ेश यानी सब्सक्राइब अब नेलगरी की जो पहाड़ियां है पस्च्चमी गाट यह पूरी गाट का मिलन मिंदू नेलगरी की पहाड़ियां सर्भोच चोटी डूड़ा वेटा 26-233 मीटर तमिलाडू विस्ताय तमिलाडू के लियू करनाटक में भारती मरुस्थल मेसो जोए गिल्भी में समध का हिस्सा था रावली पहाड़ी के उत्तरपस्चिम में यहां रेतीले टीले यहां बर्खान पाए जाते हैं पचास मिली मीटर से कंबर सा सुस्क जलबाई चेट बहुत कम बनस्पति अच्छ देख बास भी करन नदियां अल्पकालिक तथा कुछ नदियां मरुस्थल में लुप्त हो जाती है सबसे बड़ी नदी जो भारती मरुस्थल में सबसे बड़ी नदी है वो कौन सी नदी है है कॉन सी नदी है कि लोनी नदी ना पैट बार गुंवास्था यान के विवाजन दो है isinग रावारन क्स चक्वोब करते हैं कुंकरत खतरएंगें तो महरास्ट करेंगे तो महरास्ट कच्छी बात करेंगे तो घूज्राड है और वाट chỉalis मस्मी ट्रषाNo मालावार सब्कार का है का man kunlar Chapgett Strac अब अब क्या है इसकी खास्वाथ पत्र में बंदर गाहं बिकास के लिए उन्कूल है यहां की नदियां डेल्टा के निर्मार नहीं करती है S3 करने माल करती हैं किसकरने माल करती है S3 बनाती है तटी मेदान पत्रों की संख्या reckless पूरी तटी मेदान पश्मी तटी अप एक छाध एक छोणा है विवाजन उत्तरी सरकार तट और कोरो मंदल तट देखो एक होगे पस्चमी तटी मेदान दूसरा होता है पूर्वी तंटम मैंदान केलकुषमिंद दीटेल में हिसलिए समझा हरे हैं इसमें जो कुष्चन जहां से उठना है वो देख लीजिए जैसे उत्री सरकार तठ और कोर मनडल पंध्डक किस की है पूरी ळोता हैते हैं काच्छ गुजनात कोंकर तक महराष्ट को वात्ट मालावार तक किरल तक जाता है और गुज्राथ से किरल तक है पच्मी पूर्वी तट में क्या है उत्तरी सरकाय तक और को रूमन नता है यहां की नदियों के विसाल डेल्टा का नमाड करती है और जो पच्मी तटी मेदान की नदियां है वो अब भारती तट रेखा जो भारती तट रेखा है उसका जो विभाजन है भारती तट रेखा का विभाजन एक तू पच्मी तट है दूसरा क्या है पूर्वी तट है पच्मी तट पूरी तट भारती तट रेखा तट रेखा की कुल लंबाई कितनी है इतनी मुख भूमी की तट रेखा कितनी है भारती तट रेखा तट से लगे राज्यों की संख्या देखो इदर से कुश्चन बनता है कि तट रेखा से लगे राज्यों की संख्या नो आप ल सब्सक्राइब बार बार गुजनात है महाराष्ट है गोवा है करनाटक है केरल्ट गुजनात महाराष्ट गोवा करनाटक केरल्ट अमिलाडू आप लोगों को याद रखना पड़ेगा अब इसको याद कैसी रखेंगे गुजनात समुद्ध है महाराष्ट समुद्ध है सबसे लम्मी जो तट्रेखा है वो गुजनात की है उगर इस्तली सेमा की बात करेंगे तो बंगलादेश सबसे छोटी तट्रेखा का है उग्डूचेरी राज्यों में कौन सी है गुवा है तट्से लगे केंसा से पुर्देश दादा नगर हवेली तसदावानियंदे लच्टी पुदूचेरी और अंडवानियो निकोवार दीप समुई अब देखो दीप समुई क्या होता है भारत में दो प्रोंख दीप समुई है भारत में कितने दीप समुई है दो दीप समुई एक बंगाल की खाड़ी में इस दीप समुई अंडवानियो निकोवार दीप समुई और एक है अरफ सागर में एक कहां पर है बंगाल की खाड़ अब हम लोग देखेंगे इसकी की लच्च दीव समुई अब लच्च दीव समुई की आविस्तदी जैसे केरल तक से की नाम लकादी अमीनी दीव भी भूलते हैं बिवाज अनुने सबसे उत्तर में लवले मिनी कोई सबसे दक्षण में बर्तमान नाम लक्षदीव है तरवाल ने च्छे सवेने मीथ है दीवों की संख्या मा लच्च दीव में कितनी है छती आज़ानी कवरती है सबसे बड़ा ऐड्र आठ डिग्री चेनल मेनिको माली के मदल संभूव से अब जो अधिको में उसमें इसमें दीपों की संगे पता है कि दीपों की संगे है 550 अराए अरा कानियूमा सिंकला की दक्षमी दिस्तार हैं अलबान का गाधन इत्र्षमी की इप कोँ एक बेरन दीप जो क्या है सक्री है एक शक्री अब बात करेंगे अफवाय तंत की अफवाय को इंगलिस में ड्रेनेज बोलते हैं अफवाय तंत क्या है वायकाओं की जाल को अफवाय तंत कहा जाता है बाती अफवाय तंत हमाले अफवाय तंत प्राइडी पी अफवाय तंत सिंदु नदी तंत गंगा नदी तंत ब्रमपुद नदी तंत अब अभु तो कहीं कहीं पधमा बूला जाता ईए सब असलब। आप सिंदू नदीत देख केंगे देख तीन चीज है कि बाप यह फवायतंत किने प्रकार के होते हैं हमालएए फवायतंत प्राइडीपी अभु हमाले जो हिमालाई अपवाय तंथ हैं उसको भी तीन पार्ट में डिवाइट किया है सिन्दू नदीतंद गंगा नदीतंद ब्रमपुर नदीतंद आप सिन्दू नदीतंद के अंतरगत उद्गम केलास प्रवस्चेनि बोखुर चूँके निकट एक हमनत से कुल लंबाई इत्ती है भारत में 11-14 किलियोमीटर एया भारत में हमाली नदी में सबसे पस्च्वी नदी है तिब्बत में इसका नाम सिंगी खंबान वा सेर मुक ब लिए गिंगल सेयुक कावल वाहिं तर्की सब्पंचनत सतलज ब्यास रावी चिनाब एक करांची के पूर में अरब सागर में गिरती है अब देखो जेलम नदी एक जेलम नदी यह सब क्या है यह सब जंबू कस्मी साइड़ है जेलम नदी जेलम नदी प्रुमुक तटी सह जेलम नदी जेलम नदी आप लोग नहीं भूल पाएंगे प्रुमुक तटी सहर स्रीनगर जैसे याद आया तो जेलम नदी याद आगी चिनाब नदी से इसका संगम हुआ है सहायक नदी है जो जेलम नदी की बुक कि सनगंगा है उदगम इस्थल पीर पंजाल सेणी की बेरी नांग जहने से और यहाँ पे सेस नांग जेली भी है जंबू कस्मीर में कि देखो कितना टूदा पॉंट कनेक्टिविटी से बड़िया से मेटर बनाया गया है सिन्भू की सबसे बड़ी सायक नदी चिनाब नदी भारत में लंबाई जेली 1160 किलो मीटर अननाम चंद भांगा उदगम एमानचल प्रदेस । में चंद्रा उबागा की मिलंस से चिनाब नदी और जावी नदी उदगम रोहतं दर्ज्रे कि पस्चिम से चिनाब नदी से सिन्ग महां और जो रावी नदी चिनाब नर्जी और जेलम नदी इस सिंदु नदी तंद था अब सिंदु नदी के तंद के बाद आएगा गंगा नदी तंद फर द्रम्मपुत चलिए देख लेते हैं अभी पहले कि दुन कर दो अभी सिंदु नदी तंद चल्वा जो फियात नदी है वो हरी के पास सट्लज के संगम से कुल्लू घाटी में भहती है कुल्लू घाटी कहा हैं मानचल पुदीश में है उदगम रोहतांग दर्डे के निकट व्यासकुंड से है सतलज नदी कहा है पंजाब में है तिब्बत में नाम लॉंग चेन खवाब पूर्व वर्ती नदी का उधान हैं उद्गमान सरुवर के निकट राक्षस्ताल से सिफली लाके पास भारत में प्रिवेश जोजीला सिफ्टीला ये सद्धर्य अभी पढ़ा चुके हैं गंगा नदी तन्त आप देखिए सिंदो न नदी रावी नदी देखिसिंदो नदी तन्त में कौन थी सबसे पहले जेलम फिर उसके बाद चिनाब फिर उसके बाद रावी जेलम चिनाब रावी तीन हो गई और ब्यास उस्तलाच पंच परोख नदियां अब हम लोग बात करेंगे गंगा नदी के बारे में किसके बार अपवाय का उदान बात के सबसे बड़े अपवाय तंत्काने माड़ करती हैं। उद्गम उत्त्रा खंड उत्त्रा खंड में के गोमक के पास गंगो तिमना के प्रारम मैं नदी भागी रथी। को कहनी है थे एक बार वागी नथी को पी गए थे यहां का पूरा दियू प्रियाग में अलकनंदा की मिलन के बाद गंगा कहलाती है हरत द्वार में मैदानी भाग में प्रिविस करती है को लंबाई 2525 मीटर बाद की सबसे लम्मी नदी बहाएं ततकी जो सहायक नदियां इसक बंगाल की खाड़ी अन्यनाम पदमा मेघना अब पंच प्रियाग पंच प्रियाग क्या है विश्णू प्रियाग और विश्णू प्रियाग देखो इधर क्या है कि यसी कुश्चन आते रहते हैं विश्णू प्रियाग किसकी मिलने से बना है अलकनंदा और धौली गंगा लाए यमना नदी अब देखो गंगा नदी तंत में सबसे पहले क्या देखेंगे यमना नदी उद्गम-स्थल यमनुती हिमनत बंदर-फुच्छ सेणी से उगा यमना दी का बहुत की सायक दी नदिया है वह लिए लिए छाली बेतवा केन वही जहां सी के पास ओछा से रहती गें कें गहां है बाणा में है चमब चम्मल गवालिएड जाओ को छम्मल भी मिलती है ठीक है सिंद्र गंगा की सबसे पस्चमी इसक लंबी सहायक नदी है गंगागी सबसे पस्च्वी ये सबसे सहायक नदी है वो कौन सी है यमना नदी है उद्गम स्थल जाना पहाड़ी बिन्दशेणी चम्मल नदी उत्तर प्रदेश के एटावा में यमना में बिलीन हो जाती है ठीकिये टावा च्मल नदी, खटडों का नमाल करती है गंडग नदी, उद्गमिस्तान नेपाल नहीं महाल माल है पटना कि निकट सौनपुर में गंगा में मिलन और घागरा नदी, घागरा नदी क्या है माम, चाचंगो हिमनत से निकलती है बिहार की छफ़रा में गंगा की संगम होता है साहक नभी तिला सेती बेडी और सारदा आप सब लोगों को कैसा ही लगा है बेडियो अगर आप लोगों अच्छा लगे तो आप लोग कमेंट करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ठीक है बागे वेडियो तो अपलोड होते ही रहेंगे अब जो कोसी नदी है उद्गम स्कल मांट एबरेस्ट के उत्तर से बिहार के भागलपुर में गंगा में मिलन है बिहार का सोग भी बोलते हैं कोसी नदी को क्योंकि बाड़ा आ जाती है पूर बरती नदी का उधान है मारक वदलने के लिए परचद्रिक कोसी नदी इतने सारे कोसी की विसेष्टाएं थे अब रायम गंगा नदी की कन्नोज कि निकट कन्नोज के निकट गंगा में मिलन उद्गमिस्तल काभवावीं पहारीं उत्तपदेशक नजीयवादमेह में ऐधान में फ्रthood सस, उत्गमिस्तल, छोटा नंग पूर पठाड़, दामुद्दधि मुक्स सहायक नदी बिरॉज ब् तोौढ़े गया हुथК पुछती हैं बंगाल का सभ वोलते हैं कुछती नदी दोती है सार्दा सरीव नदी सार्दा सायक परयोजना होती है सार्दा नहर परयोजना जैसे उद्वमिस्तल मिलान हमलान नेपाल हमाला है सार्दा वा सरीव नदी अन्य नाम काली चाई भारान नेपाल सीमा प्रभैती नेपाल में इसका नाम गौरी गंगा की नाम से जानते हैं पॉदिपे पटना की पट्चिम में आरा में गंगा सी मिलन् अमर कंटक, पठार की उत्तरी किनारी पर जल्स पबातों करेमार गंगा के दाएंट गंगा के बाइं तकिशाएग नदी उद्गम स्थल दाजलिंग पहाड़ी महानंदा नदी पस्चय मंगाल में गंगास्री संगम ब्रहंपुर नदी तंद्ध प्रहंपुर नदी उद्गम चुमांगिम हमनत केलाश परवत सेणी में मांद सर्भुवर्थ धील के निकट अफ मानफ तिबथ में सांगपू की नाम से जानते हैं देखो इधर से कुश्चन मनता है अब्रामपुत नदी को गवह हम आप लोगों को बता दें रहे हैं कि अंधैंड तिब्बत में ब्रहंपुत नदी को सांगफो की नाम से जानते हैं और नाचल प्रदेश में क्या है दिहांग दिभ्यांग और सियांग असम में ब्रहंपुत बोलते हैं बंगला देश में जमना बोलते हैं ब्रहंपुत नदी को इतने सारे नाम हैं ब्रहंपुत नदी बंगल नदी और ब्रंपुत मिलकर बिसके सबसे वड़ी डेल्टा सुन्दर्वन का नर्मार करती हैं अब सुवन्सरी नदी उद्गम ते बच्छे तव वाचे तरणाशपदे असम पूरवर्ती नदी तो ये सारे कुश्चन नदी तंत से थे प्रायदी पी नदी तंत अगये संदर गंगा प्रायदी पी नदियां बंगल की खाड़ी में गिरने वाली और अरफसागर में गिरने वाली जो प्रूख नदी हैं मंगल की खाड़ी में गिरने वाली कौन कौन से महानदी गोदावरी किष्णा कावेरी और अरफसागर में नरमदा तापती माही अरफसागर में गिरती हैं और ये क्या है देखो महानदी गोदावरी किष्णा कावेरी ये क्या करती हैं डेल्टा का नरमार करती हैं है यह आई हैं हाई हुआ है बाला देल्टा का ज्वाद नदम मुख देखो डेल्टा के नमाड करती एस्षॐ ऐस्जिटिशॐ हिंद्जी में ज्वाद भुद हो आद कूलते हैं सीदी बार्ध झापनाध्वरोट सुम्झाई नदी उद्गम इस्तल सहावा पहाड़ी दंतली 36 गड़ बाहराश्ट में प्राइदी भायत की सबसे बड़ी नदी है गड़ावरी नदी उपनाम इसको दखनगंगा सदस्परपात की रचना करती है नदी पेनगंगा बेनगंगा वर्दा अपरानइता सबरी इंद्रावती दाएटकी मुक्ख सहावा परवरा अपकिस्णा नदी जो हे बायतकी सहावा नदीया divers, भीमा मूसी मुनेरू दाएटकी सहावा नदीया कोई ना गाट परवा माल परवा तग औरवा उद्गम इस्तल पस्वी गाट महाबलेश और महराष्ट कावेरी नदिये उद्गम इस्तल ब्रंपत पहाड़ियां कोगाड़ु जिला करनाटक अभवाई छितकीरल करनाटक तमिलाडु बाएं तटकी सायग नदियां हेंबती सिंपा आकाती जल परवाद से उसमद्दम दाएं तटकी सायग नदियां कावी निभवानी अमरावती नर्मदा नदि उद्गम इस्तल अमर कंटक पठार जवार नद्मुक इस्ट्री करने माड़ करती है नर्मदा नदी बिलिया चेंश्वत्वड़ा की मद्ध भ्रंस घाटी में बहती हैं लंबाई तेरा सो बारा किलोमेटर अरफ साग कर्म गरती है जवलपर के निकड़ दुम्यादा अजल पपात करने माड़ करती है कौन करती है नर्मदा नदी करती है तापी नदी की बारे में सिस्ता उद्गम प्रदेश के बेतूल जिला में मुलताई से अफवाई छेत महराष्ट मद्ध प्रदेश गुजनात लंबाई साथ चोईस क्लो मीटर ज्वार नदों कियानि एस्ट्यूरी करने माड़ तापी नदी करती है नर्मदा नदी करती है पस्चम की और बहाओ अरब सागर में गरती है नदी किनारे इस्तित्रोंक सहर हैं गंगा की पास में हरदवार फतेपूर कानपूर प्रयागरहाज बारा सी भागल पूर पटना इप्रमुक गंगा की किनारे बसे शहर है यमना को कहां कहां नई दिल्ली आगरा मत्रा इटावाद किष्णा बिजयवाडा मूसी है दराबाद गोदावरी कहां कहां है नासिक नादेड राजमंगिडी गोदावरी राम गंगा बरेली और रापती कहां पहर रापती सागर एक्सप्रेस भी चलती है रापती क्या है गोरकपुर में सरीवए उद्ध्या गौम्ती लखनव सिंदले जेलम सीनगर सतलज लुधियाना सावर समती हम्दाबाद गांदी नगर तापती सूरत बेतूल स्वड़ेका जम्सेतपूर महानदी कटक चम्मल कोटा ब्रंपुद गोहाटी डिबुगर शिप्रा शिप्रा क्या है उज्जेन में बहती है उज्जे कानी में नर्मदा जवलपूर भारत के प्रमुख जलपरपात भारत के जो प्रमुख जलपरपात हैं देखो नदीयां समापत होगी हैं और हम लोग जलपरपात पर आ गए हैं भारत के प्रमुख जलपरपात जलपरपात सम्मन्द नदी और सम्मन्द राड़ स्यो समद्दम जलपरपात कहां पर है सारावती नदी पर है कहां है करनाटक में से संवद्दम जलप्रपाइव शरावती नधी कनाटक धूम्ता धार जलप्रपाइव नर्मदा नधी पर है और कहां है मद्ध परदेस कहां है जवलपूर में है। तनात वाला अलग है ये आरो ये आरो में पूंचा जा चुका है कि चिप्त कूट जलब पुर्पात इंद्रावती नदी पर है और कहां पर है संबनेदा चप्तिस गड़ बस्तर जोग्यागर सोपा ये भी कुश्चन बहुत बार पूंचा गया है जोग्यागर सोपा सरावती नदी का नाटक एक बारी फिर देखेंगे स्यों समद्दम सरावती का नाटक धुनाधार ये सब लोगं को याद है नामदा जबलपुर मदप्रदेश में हैं दीज सागर मांडवी कपिलधारा दुपदारा नामदा मदप्रदेश चूलिया चमल लाजिस्थान हुंदू ज अब भारत की प्रोंक जीलें देख लेते हैं जो भारत की प्रोंक जीलें हैं समंद्दत राज्य है जैसे बेमनाट जील मेरे को लग रहा है कि दो या तीन खातवाती है कि पूरा भारत का भूगल आप लोगों को एक सबा घंटे में देखने को मिल जा रहा है पूरी अस्टमुदी जील ये कहाँ पर है केरल में है कहाँ है ये केरल में है ये केरल में है ये केरल में है चिलका जील चिलका जील कहाँ पर है उरीशा में है बूलर जील जंबू कसमीर फुसकर राजस्थान अजमेर सावर जील राजस्थान लोक्टक जील जो है वो मरीपुर में है अब देखिए इधर देखते हैं हम लोग बहुत बहुत धेश से नदी घाटी परेवनार सरदार सरोवर परियोजना कहां परे है नरंदा नदी पर है इसकी स्तिती कहा है इग गुजरात में आवस्ति थे बाकडा नांगल परियोजना सतला जहमांचल प्रदेश सेव समुद्धम जल्वेद्ध परियोडना कावेरी करनाटक, नागार्जन सागर परियोडना कृष्णा आंध प्रदेश, हीराकॉंट परियोडना महानदी उडिशा, इदुक्की कहा हैं, पेरियार केरल में, मियूराक्षी परियोडना पस्चिम बंगाल, माता टीला परियो परियोडना, भागी रती नदी उत्रागंड, चंबल परियोडना, चंबल नदी पर राजस्थान और मद्द देश, अब दक्षण पस्चिम मानसून जो है, वो का बाता है, कैसे क्या है, तो ये देख लेते हैं पूरा, दक्षण पस्चिम मानसून बरसा जून से सितंबर तक होती है, ठीक है, हिंद महासागर से यादिता ग्रहन, भारत की सरवादिक वर्षा लगवग 80%, एक जून से केरल सिप्रारंब, दो साखाओं में गाजन, बंगल की खाडी साखा, अरब सागर साखा, अब उत्तर पूर्व मानसून बरसा, बंगल की खाडी से जलवास ग्र दाक को में वर्षा तक होती है, शुन से सितंबर हो जाती है, कहां बंगल की खाडी साखा, और स्रावास. भारत की लगभाग 80% भासा दक्षड पस्चे मानसून से होती है अब एक आमर वर्षा होती है जो कब होती है आम पक्ड़ी में सहायक है करनाटा को किरल में होती है इसको मानसून पूर वर्षा भी बोलते हैं अब सीद कालीन बर्षा क्या है भूमत सागरी पस्चिम बिसोब के काण होती है उत्तर पस्चिम भारत में होती है बैसाक महिने में असम्य पस्चिम मंगाल में चलने वाली बर्षा एक पवन है काल वैसा की असम्य से बार्दोली खीरा कहा जाता है और इसके लिए फायदा होती है चाय पस्चिम मंगाल इसके लाब दायक है ठीक है काल वैसा की पंजाब में भी सुस्क गर्म और पीना दायक पवन लू को क्या बोलते हैं सुस्क बोलते हैं गर्म जो गर्मियों में लपट चलती है उसको लू बोलते हैं दिल्ली हुआ पटना के भी तीबता इसकी अधिक होती है उहां पर जादा गर्मिय पढ़ती है लू चलती है उत्तर मैदान में पं कट होती है कहवा कि फूल खिले में साय के फूलों वाली वह चार अब बात करेंगे हम लोग काली मिट्टी की बात करेंगे देखिए जो काली मिट्टी है उसके वारे में क्या क्या हो सकता है पहले तो हम लोग यह समझेंगे कि जो काली मिट्टी है उसके अन नाम क्या है एक तो क्या है रेंगोर बोलते हैं काली मिट्टी को क्या बोलते हैं रेंगोर दूसरा बोलते हैं कपास की मिट्टी कपास या नहीं रूई और ट्रॉपिकल चेर्नोचम बेसाल्ट लावा अब इसका नमाड कैसे होता है काली मिट्टी का बेसाल्ट लावा के अफच्छा यह अपरदन से होता है अधिकता क्या है लोहा, चूना, कैलसियम, पोटास, ऐलमिनियम, एव मैंगनिसियम, कार्बोनेट की अब काली मिट्टी में कमी किस चीज़ की होती है नाइट्टोजन की कमी होती है फासपोरस एवंजेविक पदार्थों की कमी होती है काली मिट्टी सुता जुताई वाली मिट्टी है मतलब क्या इसमें दरारें पाई जाती है काली मिट्टी में तो इसको सुता जुताई वाली मिट्टी भी बोलते हैं छेत कौन कौन से है काली मिट्टी के एक तो महराष्ट में पाई जाती है मद्र प्रदेश में पाई जाती है गुजरात में पाई जाती है आन्र प्रदेश में पाई जाती है और करनाटक में पाई जाती है अब सबसे देखो अब काली मिट्टी के बारें बात हुई अब बात करेंगे हम लोग लेटे राइट मिट्टी के बाद में बाद तो लेटे राइट मिट्टी की क्या विसेस्ता है कि इसमें कम उर्वर्था होती है क्या होती है कम उर्वर्था और जो निर्मार होता है वो उसन कंडवनी वर्था के कान मिच्छालन से होता है अधिकता क्या होती है इसमें उसमें कमी किसकी होती थी नाइट्रोजन की फास्ट्वोरस की का लिमिट्टी में अब इसमें कमी क्या है इसमें भी नाइट्रोजन की फास्ट्वोरस यो केल्सियम जेवपदात होंगी बट इसमें अधिक तक किसकी होती है आरन लोहा लोय अकसाइट की इभन ऐलमनियम अकसाइट शित कौन कौन से हैं उसका कौन छित था महराश्ट थे काली मिट्टी गे मध्ध करनाटक इस उलेटराइड मिट्टी कहां कहां पाई जाती है केरल, करनाटक, तमिलनाडू, उडिशा, मदप्रदेश, असम जलोड या दोमट, जलोड या दोमट मिट्टी ठीक है, इसमें क्या होता है कि नदियों दोणा आवसाथ से इसका नमाड होता है जो नदियों दोणा बहकर लाई जाती है उसको जलोड या दोमट मिट्टी बोलते है और इसमें अधिक्ता क्या होती है पोटास की होती है, कमी क्या होती है फासपूरस की होती है छेत क्या है, उत्री मैदान एवं भारत की नदी घाटियों में पाई जाती है देश के कुल छेतपल के 40% बाट पर जलोड मिट्टी पाई जाती है अच्छी होती है जलोड मिट्टी जाओ होती है ठीक है अब लाल और पीली मिट्टी अब लाल और पीली मिट्टी के बारे में जानेंगे कि सबसे पहले जानेंगे कि ये कहाँ पाई जाती है ये कहाँ पाई जाती है उरीशा में पाई जाती है और च्छतीतगड में लाल और पीली मिठती है ठीक है उरीशा और च्छतीतगड गंगा मैदान के देख्षण में इसमें कमी केया होती है नाइटोजन फासफूरस से हीमस की ठीक है महीन कड़वाली सावानता ओरवर भूमी जली उजे थोने पर पीली हो जाती है अगर इसमें पानी के भराव होगा तो एक क्या हो जाएगी पीली हो जाएगी वीडियो में अंतर तक बने रहीएगा थोड़ी और एक दू पेज बचे हुए हैं तो आज हम लोगों भारत का भूगोल पूरा हो जाएगा प्राक्तिक वनस्वती भारत में बनों के प्रकार उष्ट कडवन्दी सदावाहर यो अर्द सदावाहर वन 200 सेंटी मीटर से अधिक बड़ सा छेत में उष्ट कडवन्दी वन पाय जाते हैं जो छेत हैं वो पस्चमी गाट का पस्चमी डाल उत्तर पूर्वी छेत की पहाड़ियां अंडवान और निकवार दीव संगुई उष्ट कडवन्दी सदावाहर वन बनों के प्रकार होते हैं तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले उष्ट कडवन्दी सदावाहर वन येव पूर्वी छेत पहाड़ियां अंडवान निकवार दीव संगुई में पाए जाते हैं अब पाए जाने माले ब्रक्ट कैसी पहचान करेंगे कि उष्ट कडवन्दी वर्सा बन है तो देखो रोजबुड महोगनी एनी एवनी रोजबुन महोगनी के जहां पेड़ होंगे व से हरे दिखाई देंगे हरे महरे आप ऑश्र कडवनदी सदावार हम लैव कर खन की पान पाटिवन को एक नाम और दिया गया है कि मांसुन बन अब किकिन लेसा होती सबसे दो स्णीमिक इंठर दर पे गया था किवा अधिक कि धू पॉसे कितने प्रकार के होते हैं दो प्र अर्ध पढ़ पाती बन 100-200 cm वर्षा शित में 6 उत्तर पूर्वी राज हमाले के ग्रिपत 15 गाट का पूर्वी डाल और इसा प्रमुख ब्रक्ष हैं जो अर्ध पढ़ पाती बन है उनके जो प्रमुख ब्रक्ष हैं वो कौन-कौन से हैं कैसे समझेंगे हम लोग के अर्ध पढ़ पाती बन है देखो सागोन साल, सीसम महुआ, आउला जार सी बात है महुआ का पेड़ क्या है पढ़ पाती बन है मान सुनी बन है सीसम, साल, सागोन और एक एक तो हो गया आर्ध पढ़ पाती बन 100-2 जो ईक्या होता है सुस्क पड़आती वन इसमें क्या होगा कि 97-100 cm पर उसमें कहां जा रही थी 100-200 cm सबसे जाना मर्चा हो ओष्न कटवंदी सदावारवन ठीक है सबसे जाना मर्चा हो रोजबडों cherche, आदपढपाती वन सागों सभी जानते हैं, साल सीसं जानते हैं, मभ्वुववा जानते हैं आवला की पेभर यह क्या है आदपढपाती वन आज आप लोगों ने पढ़ा हुआ तो आज आप लोग वीडियो देखे हैं सुस्पण पाती बन सत्तर से सो सेंटीमिटर वर्षा शित में छेत प्राइदी पठार का अधिक वर्षा शित यह कहां पाए जाते हैं सुस्पण पाती बन वो तो पाए जा रहे थे आपद कहां पाए जाते थे हमालय के और बेहार में आप उत्ता प्रदेश विखार में कौन पाए जाते हैं सुस्प पाती बन इस समझ में आया तो बाच्चोष सब शंग में आ रहा शेत कोनं है प्राइदी पढ़ार का अधिक वर्षा चैट उत्ताप अब पाए जाने माले पर क्यासे पता करेंगे के सुस्प कटबंदी काटे दारवन अब इसको क्या है 50 सेंटी मीटर से कंबर सा चित में उष्ट कटबंदी काटे दारवन दक्षर पस्चिम पंजाब हर्याणा राजस्तान गुजरात मदप्रदेश उत्वधिपाई जाने पर बबूल बबूल का एक पेड़ होता है बबूल का जैसे नीम होती है ऐसी बमूजा का पेड़ होता है बबूल खैर खजूर खजूर में काटे होते हैं खैर नीम खेजड़ी खेजड़ी कहा होती राजस्तान में पलास अब बात करेंगे हम लोग पर्वती बन की पर्वती बन क्या होते हैं कि हमाले परवत एंदक्षन पहारत के परवतों पर सूलास नेलगी अन्नमलाई और पालनी पहाड़ी उप्राय जाने बल वाले बन बेलान चली वा अनुबबन बिस्तार शहजार सास्तो चालिस बरक किल विता श्यत पर आदभूमी श्यत्रों डेल्टाई श्यत्रों समॉताडी श्यत्रों आप भारत की पुम्फ जनजातियां की बारे में हम लोग चक्चा करेंगे तो जो उत्ता पृदेश में जनजाती है वो कूं सी है ठारू राजी खरवार बुखसा बोटिया से बुखसा बुकसा कहांए बिजनवर में वड़ी जन्जाती खर्वार बुकसा बोग्षा बिहार में क्या है असोर बिरहोर खरिया कोर्वा जारखण्ट में औराव हो बिरहोर खर्वार असोर भेंगा भूमिच खोड़ गोर्वा मद्परद से चतिज़डible कोर्वा कमार सहारिया बेंगा बिरहोर राजस्थान में राजस्थान की एक प्रस्थ जन जाती है मीडा मीडा भी बोलते हैं मीडा भील कोल भील कहां पर हैं राजस्थान में सहारिया गरासिया दमोर पटेलिया पंगानियर कुछ तो सब लोग को पता रहता है जैसे मीना हो गया कोल बील हो गए सहरी यह हो गरित्रीया ऐस अब राजस्थान उत्त्राकंड में कौन सी हैं भोटिया थार्यू जॉन्सारी बुकसा बुकसा उत्त्राकंड में भी है और उत्त दिश में ही बुकसा वक्सा से बिजनोर जाजी तमिलाडू कोटा इरूपलर पनियर टोड़ा उडिशा बिरहोर जुवान बोडो खरिया करनाटक की कुरवा पूरान जेनू गुजनात की सिद्धी कोटवालिया कोलगा पच्चम बंगाल टोटो डोडो बेटा नहीं डोडो बेटा एक चोटी है प एंटरनली ओ ग्रेट अंड मानी बारत की प्रमफ जन जातिया निवास चेत जैसे जो कोल वील है वो कोल वील क्या है गुजनात मदप्रदेश चतीजगर महराज राजस्तान गौंड एक जन जाती है पिहार पच्चम बंगाल जारकंड महराज चतीजगर मदप्रदेश पु दिशा हतिफव मंदा मंधा का हैं बिहार में जार खर रंद मदप्रदेश चतीजगर मंगाल इसमें क्या होता है कि कुछन दिया जाता है कहा पनिवास करती है तीन उस्टन गलत रहेंगे एक उस्टन वो सही कर देंगे या फिर वो कहेंगे कहां पर नहीं पाई जाती है तो एक उस्टन गलत कर देंगे तीन सही कर देंगे कोल क्या है बिहार जारकंड सतीजगर मत प्रदेश उडिशा करसी कुछ महात्पूर्थ भारत का विभाजन बीस किसी प्राइश से खेतों में भारत की किसी किसी क्या है करसी भी यो परसपालन मी करते हैं अंतरफचली खेती एक ही भूमी पर एक साथ दो अदिख फचले भाने को क्या बोलते हैं अंतरफचली एक मार्क क्या होता है क्रसी उतपालों की गुडबत्ता करमान एक मार्क कर दिया जाता है जब कोई फचल अच्ची हो जाती है अब भारत में जूमिंग क्रसी के छितरी नाम एक जूमिंग करसी होती है जूम करसी जो है उत्तरपूर में भारत में असम में पाई जाती है मेगाला में नागालेंड और मिजूरम में ठीक है भारत में जूम करसी के नाम से जानते है ठीक है जूम करसी कहा कहा जूम करसी को जानते हैं भारत में असम में जूम बोलते ह मेगाला में जुम बोलते हैं मिजूरम नांगालंड और पामलू पामलू कहां बोलते हैं मरीपुर में दीपा कहां बोलते हैं 36 गड़ बेवर दहिया मदप्रदेश पॉन्डू पेंडा अंत देश पामाडाबी कोमानो बरीवा उडिशा कुमारी पस्च्विंगार्ट वालरे साल्टरे दक्षन गाजस्तान खेले मान चल पुदेश कुरुवा जारखंड बस दो पेज और बचे हुई हैं धहर बनाया रखें आप लोग पैसेंस की जरूदत होती है पड़ाई में चलिए बिस में जूमिंग किसी के छेत्री नाम मिलपा मैक्सको और मदप्री अब बिस बात करेंगे जूमिंग जैसे अगर मिलपा की बात होगी तो मैक्सको मददमेर का कौन को बेनेजुएला रोका ब्राजील ब्राजील फुटवाल वगेरा यह सब फुटवाल वगेरा परसिदे ब्राजील मसोले मदप्रीगा लद्धां इंडोनेसिया जे जे क्या है बेतना इनन खनेच कोला तदा पेटोलियम और साथ सेलों की चट्टा में पाई जाती हैं छोटा नांगपुर को भारत का रूर पिर्देश का आ जाता है रूर पिर्देश के नाम से जानते हैं अब प्रमुक खनेच संस्थान के बारें बात करेंगे हिंदुस्तान कॉफर उदैपुर एवी राजिस्थान में बाहरती खान ब्यूरो ठीक है नांगपुर में दाश्टी डादुकन प्रयुकसाला जमसेथपुर जमसेथपुर क्या है टाटा की है इमत प्रदेश में होगा बर्मा मायंस छेथ खन केंदी खनेने इनन अनसुनान के ननवाद खनेच लोई खनेच लोई आयस के कुल आरच्छित भंडारों को लगभग पंचानीवी परसेंट भाग मलब पंचानवी परसेंट सो में लुआ कहां पाये जाता है लोई खनेच उरीशा में जारखन शतीदगर करनाटा गूबा आंद्रप्रदेश तमिलाड़ु इतनी राजियों दोल filed प्रकार का होता है कितनी प्रकार का हुदा एक लोई खनेच योफें को असच्छत क्लिंटी का Сейчас को लेट गल्रुएります कहते हैं है में टाइट एस को लोहे का क्या कहते हैं आकसाइड ही कहते हैं इसका रंग लाल गेरुआ होता है या मुक्ता धारवाट और पुड़पा सेलों में पाया जाता है लोह एस का प्रादिसिक बित्रण उडिशा मियूर भन जनपत के गुरु महिसानी एम बादाम पाहड छेत कियों चर्ज लेके वरी सुन्दर गड केलेके मालंग टोली कंडाल पाहड करनाटक बेलोरी चितदुर्ग चिकमंगलूर सिमूगा माहुदन पाहडी धारवाड छे च 36 राजनंद गाउं, बेला डीला चेड, जगरतपुर धन्तेवाडा बस्तर हो दरू जार खंड में, नुवा मुंडी, डाल्टन गंज, सिंग भूमी जला, आनप्रदेश, किष्णा, करनोल, कोडपा, निलोर्चिन, महाराष, थीपल गाउं, उसाला, देवलाण, सूरजकुन, खनेज का नाम, प्राप्तिस्थल राजगाउं, मैगनीज, क्योचर, सुंदर ग जाता है, उरिशा, उरिशा में प्राप्तिस्थान एह हैं, महाराष्ट, मद्पदेश, बालगाट, चिद्वाड़ा, जागगा, जबलपूर, देवास, खनेज नाम, तामा कहा पाया जाता है, राजिस्थान में, यहां की क्या है प्राप्तिस्थल, खेतडी, जिले में, मेसावानी, राखा, बाकसाइड, उरिशा, कुरापुर जिले में देश का बिरहत्म छित, और क्रोमाइट, उरिशा, करनाटक, सीषा, राजिस्थान में, उदापुर जिले का जावर छित, तरीवा, राजपुरा, भीलवारा, तारागर, फदेई, अजमेर, जस करनाटक से, चानी कहां से प्राप्त होती है, राजस्थान से, करनाटक से, कोला रेयूं, हड्डीगीकान, करनाटक से, मुमी, धनवाड और, दुमका जला, जार खंड, चार प्रारूपों में, विवाजित किया गया है, कार्वन की मात्रा के नुसर, एंथ्रेसाइट, 90.93, क्री कारवन की मात्रा बिटूमिनेस गोला के कितने प्रकार हैं सबसे अच्छा कोला कौन सा होता है ऐन्सरासीट उसके बाद क्योंकि जिसमें कारवन की मात्रा जाना होगी कोला सबसे वेस्ट होता है एंसरे साइट में nau میں chemwork कारवन की मात्र होती है बिटुमिनस में 55-80, लिगनाइट में 45-55, फीट कोयला में सबसे कम होती है, 40% करवन, देश का 90% कोयला कहां से प्राप्त होता है, गोडवाना चेट से निकाला जाता है, इस चेट से सरवादिक मात्रा में बिटुमिनस कोयली की प्राप्ती होती है, एंदरसाइट कोयले का स तरवादे भंडार यह उत्पादन कहां पर हैं लिगनाइट कोईला तमिलाडू है अब यह लास्ट पेज हैं हम लोग मेरात्र क्लास यहीं पर दायंड करेंगे फिर गिसकी दूसरी क्लास लाएंगे दानी गंज जरीया डालन गंज देवगार उत्री करणपुरा मदप्रदेश सिंग्रोली सोहाथपुरा उमरिया उडीशा तल्चर इदूनदी असम मिक्र पहाड़ी सिंग्रीमारी सिक्किम रंगित गाटी पष्य मंगाल दानी गंज बारजोरा बीर भूमी मेगाला खासी पह गुदावरी गाटी सिंग रहनी प्राक्तिक गयस शेत्थ तेख लेते हैं जक्तिया गोंगा गुजनात मंगडम अबाणी गुरुमंगडम तमिल्नाडू नर्कटिया मुमान शेत्थ असम बाडमेर चंसवाल राजस्तान नौंग्चिक मियाको उंग अरणाचल प्रदेश कृ कच्चे खनच तेल उत्पादन के चार छेत्थ हैं कौन कौन से हैं आईए देख लेते हैं ब्रह्मपुत गाटी से गुजनात तट से और पस्चमी तट पूर्वी तट ये क्या है कच्चे खनच तेल के उत्पादन के चार छेत्थ हैं ब्रह्मपुत गाटी देश का सबसे पुराना तेल अत्वादक शेथ थे हैं, भारत की प्रोमुक रिफाइनरी देख लेते हैं, जैसे जो तेल की रिफाइनरी जैसे डिगबोई डिगबोई की स्थाफन कवी 1907, असम में, असम में कितनी तेल रिफाइनरी हैं, इक तो डिगबोई, कभ है 1918, गोहावती उसको नू चार नुमालीगण इत्ती असम में तमिलाडु में सबसे जाना असम में तेल के कुगा पाये जाते हैं। तमय लाड़े में क known है मनाली और नंंग पक्तिनम महरास्ट में कौन है ट्रामबे मॉंबई और चकंग फट्रामबे एक उनिस्ट संगन 25 आंद प्ष्यम में कौन सी है विसाखा पक्तिनम कोक ताथी पाक को है और 1300 कोची केरल में औरीशा में पारा beginner मत्वरा मत्वरा उत्तर प्रदेश की एक मात्ते सोधन साला कहां पर है मत्वरा में में जो की उत्तर प्रदेश में पढ़ता है कोईली क्या है आप लोग कोईली से केरल मत समझना कोईली कहां पे गुजलात में ठीक है मैं सोच रहा हूं कि एक बार और आप लोगों को ये बता जिए असम में कौन है असम में तेसोदन दिगबोई गुहाटी बोगागाई नुमाली गड़। क्या है 1955 जो विलाई सेंथ की स्थापना है 1955 में हुई थी किसकी सहाथा से हुई थी रूस की सहाथा से विलाई 36 गड़ में है रावर केला कहां पर है उरीशा में है इसकी सहाथना कब हुई 1969 में सबसे पहले विलाई में स्थापना हुई यह किसकी सहाथा से हुगा सबसे पहले दूसने साहता की ये जर्मनी की साहता से दुर्गापुर क्या है पस्चिम मंगाल में है इस्थापना बेटेन की साहता से 1969 मलब 1969 में दो सेंथ इस्थापित हुए एक हुगा उडिशा में ठीक है वो जर्मनी की साहता से दूसरा हुगा दुर्गापुर में पस्चिम मंगाल की स्थापना से बेटेन की साहता से बोकारों क्या हैं जारखंड में एक इसकी साहता से रूस की साहता से बारत की प्रमुक एलमुनियम कंपनी है एक है इंडाल को इंडाल को क्या है सायक देश का नाड़ा है और प्रमुक के इसके क्या है इंडाल को के इसके हैं जेके नगर पच्चे मंगाल मुरी जारखन अलवाय केरल इंडाल को एक है इंडाल को यह सेक्तरा जमीर का का है बाल को सोवियत संग के सहायक देश है कोरवा 36 गड़ो कोईना महारास्ट कोईली गुजनात उदर था माल को इटली चेन्ड़ी मैट्टूर सलिन तमिलनाडू बेदानता गुरुफ भी है बेदानता कंपनी भी है अलुमिनियम कंपनी आए जहार सगोडा उरीशा में जर्मिनी सहायक देश है एक नालको कंपनी है 1981 सहायक देश फ्रांस दामन जोडी उरीशा अंगल उरीशा में अब हम लोग राष्टी राजमार की बात करेंगे कि भारत में कुल सड़क लंबाई का लगवाग 2.1% कुल सड़क यातायात का 40% वान होता है सबसे लंबा राष्टी है राजमार एनेच 27 इस्ट वेस्ट 4,112 इसके पहले क्या था 44 अब 4,112 किलिमीटर भारत में कुल जो रेलिवे जोन है 18 है इससे पहले कौन थे 17 थे एक कौन जोन जोड़ गया है एक मेट्रो जोन जोड़ा है ठीक है इस वज़े से 18 हो गए है अब देखो राष्टी जलमार अभी क्या लोको पालेट की विकेंसी आई हुई है जब रेलिवे कपड़ाने लगेंगे तब उसमें ये सब बताएंगे सब राष्टी जलमार भारत में कुल राष्टी जलमार एक सो ग्यारा है 111 राष्टी जलमार गें सबसे बड़ा कौन सा है हल्दिया है जो कहाँ पे है पस्चे मंगल बुज़नात की तट्रेगा लंबी भारत में सबसे लंबा जो जलमार गें वो नेशनल हाईवे 4 है 2890 किलो मीटर तो एदर हम लोगों की पूरी भारत की भोगोल यानि इंडियन जियोग्राफी मेराथन क्लास में पूरे जो मैन मैन टॉपिक थे हम लोगों ने कवर किये अब जो नेक्ट वीडियो आएगा वो विसक्वे भोगोल का आएगा तब तक आप लोग बताएं कैसा क्या रहा आप लोगों को फीड़िवेक चाहिए मेरे को ठीक है अभी इसलिए डिटेल में पढ़ा रहे हैं कि काफी सारी आप लोगों कवर करना है ठीक है तो दोस्तो एक कंटिन्यू क्लास चली ठीक है जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें इम वीडियो को लाइक करें और सेयर करें ठीक है चलिए तब तक के लिए जैहन जैवारा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में